Asslam-o-Alaikum viewers, I am Mehak Gul Khan and here is my next video related to subject of zoogeography. As you all know, previous uh, video में हमने बायोइन्फॉर्मेटिक्स के इंट्रोडक्शन को डिस्कस किया था, तो आज जो है हम zoogeography के इंट्रोडक्शन को डिस्कस करेंगे। तो इसके इंट्रोडक्शन पे जाने से पहले हम इस टर्म को समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि अगर आप किसी भी टर्म को समझ लेते हैं तो आप किसी न किसी हद तक पूरे कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लेते हैं। तो zoogeography में जो ज़ू जो है वो इंडिकेट करता है एनिमल्स के, और जियोग्राफी जो है वो अर्थ को इंडिकेट कर रहा होता है। तो इसमें जो है आप एनिमल्स की डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं अर्थ के ऊपर। तो अगर आप zoogeography को डिफाइन करने की कोशिश करें तो आप इस तरीके से कर सकते हैं कि it is a branch of zoology which deals with the study of distribution of animals on surface of earth. कि आप जब एनिमल्स के बारे में बात करते हैं कि कौन-कौन सा एनिमल अर्थ के किस-किस एरिया में मौजूद है, तो उस तरीके के वर्क को आप कहते हैं कि हम zoogeography पे फोकस बनाते हुए zoogeography का काम कर रहे हैं। तो zoogeography को अगर हम देखें तो it is a sub branch of biogeography और अ जियोग्राफी, ठीक है। और बायोजियोग्राफी को देखें तो बायो में जो वर्ड है वो इंडिकेट करता है प्लांट्स एंड एनिमल्स बोथ, क्योंकि bio means living things and plants and animals are both living creature. तो बायोजियोग्राफी में आप जब कंबाइंड स्टडी करते हैं प्लांट्स और एनिमल्स दोनों की डिस्ट्रीब्यूशन को ऑन अर्थ, तो उसके लिए आप टर्म बायोजियोग्राफी यूज़ करते हैं। जब आप सेपरेटली करना चाहें, ठीक है, तो उनके लिए टू डिफरेंट टर्म्स को यूज़ किया जाता है, and that terms are phytogeography and zoogeography. Phyto term हमेशा जो है वो प्लांट्स के लिए यूज़ की जाती है एंड जू जो है वो एनिमल्स के लिए की जाती है। तो definitely phytogeography will concern the study of plant distribution and zoogeography will concern the study of animal distribution. तो this was the introduction of zoogeography. उसके बाद हम इसकी हिस्ट्री को ज़रा देख लेते हैं और हिस्ट्री के बाद हम Branches के ऊपर आएंगे। तो जब भी किसी भी सब्जेक्ट की हिस्ट्री को डिस्कस किया जाता है तो उसमें देखा जाता है कि किन लोगों ने इस फील्ड में क्या काम किया है और उनके काम की क्या स्पेशलिटी है। तो और हर जो पर्सन है जो भी काम करता है उसका काम जो है वो दूसरे पर्सन से किसी न किसी हद तक वेरी करता है। तो every person has a speciality और स्पेसिफिसिटी इन देयर वर्क। तो इसमें जिन नेचुरलिस्ट ने या जिन पर्सन ने काम किया था वो कौन थे, तो the first one is captain James Cook. Captain Jane James Cook को इसलिए जाना जाता है zoogeography में क्योंकि उसने जो है पूरे वर्ल्ड का आप कह लीजिए विजिट किया था फॉर द थ्री इयर्स। और कब किया था उसने, six seventeen sixty eight to seventeen seventy one में।
तो उसने अपनी इस विज़िट के बाद बताने की कोशिश की थी जो जिन चीज़ों को उसने ऑब्ज़र्व किया था। तो इसलिए जो है वो किसी न किसी हद तक इससे कंसर्न करता था। That's why हम कैप्टन जेम्स कुक के इस विज़िट को डिस्कस करते हैं हमेशा हिस्ट्री में। उसके बाद मैथ्यू फ्लिंडर्स ने कैप्टन जेम्स कुक के बाद बिल्कुल उसी से मिलता जुलता काम किया, बट डिफरेंस क्या था, कैप्टन जेम्स कुक ने पूरे ग्लोब का विज़िट किया था, बट मैथ्यू फ्लिंडर्स ने सिर्फ और सिर्फ एक स्पेसिफिक कंट्री को फोकस बना के उसके डिफरेंट एरियाज पे फोकस किया था या डिफरेंट एरियाज को विज़िट किया था, and that country was Australia. तो ऑस्ट्रेलिया में उसका भी जो टाइम पीरियड था थ्री इयर्स का था विज़िट का, और उसने आफ्टर थ्री इयर्स इतने ज़्यादा एविडेंसेस कलेक्ट कर लिए जिसके बाद वो कह सकता था कि ऑस्ट्रेलिया के हर रीजन का फाना जो है वो दूसरे रीजन से वेरी करता है। तो ये बात उसने अपने विज़िट के बाद बताई थी। उसके बाद चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन को as you all know about Charles Darwin, तो चार्ल्स डार्विन का जब भी नाम लिया जाता है वो ज़्यादातर एवोल्यूशन के हवाले से इसको जाना जाता है। लेकिन कोई भी इंसान जब किसी भी चीज़ के ऊपर काम करता है तो इट्स नॉट कंपलसरी कि उसको सिर्फ और सिर्फ उसी चीज़ से रिलेटेड डाटा मिले। तो देयर इज़ पॉसिबिलिटी कि आपको uh, किसी और फील्ड से रिलेटेड भी साथ साथ डाटा मिल जाए, या जो आप डाटा कलेक्ट कर रहे हैं वो डाटा किसी और जगह भी काम आ जाए। तो चार्ल्स डार्विन ने जो है जितना भी डाटा कलेक्ट किया था अपने वो जो द बेगल के विजिट में, ठीक है, तो उसने जो है जितना भी ज़ूलॉजी से रिलेटेड मटेरियल या ऑब्जर्वेशन कलेक्ट किए थे उसने किए तो एवोल्यूशन के हवाले से थे, लेकिन वही डाटा जो है वो एनिमल्स की डिस्ट्रीब्यूशन को भी बता रहा था। तो ये चार्ल्स डार्विन का काम था जो कि कहीं ना कहीं zoogeography में भी काम आता है। उसके बाद द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पर्सन जो कि zoogeography में बहुत ही इम्पॉर्टेंट रखता है, that was Charles Lyell. Charles Lyell क्यों जो है बहुत इंपॉर्टेंट रखता है इन zoogeography फील्ड, बिकॉज उसने जो है विद रीजनिंग बात की थी। क्या बात की थी व्यूअर्स, उसने कहा था कि आज के टाइम पे जितने भी एनिमल्स हमें दिखते हैं, जो भी प्रेजेंट फॉर्म में मौजूद हैं, वो अर्थ में जितने भी चेंजेस आए उसकी वजह से हैं। पास्ट में जितने भी चेंजेस आए अर्थ में, ठीक है, तो जो सर्वाइव कर, कर गए डेफिनेटली वो आज मौजूद हैं, जो नहीं कर पाए अडॉप्ट चीज़ों को वो डेफिनेटली एक्सटिंक्ट कर गए, या जो चेंज हुए या जिनमें अडॉप्टेशंस आई डेफिनेटली उसने उन सब चीज़ों को डिस्कस करने की कोशिश की थी कि that were all results because of the major land masses जो कि अर्थ के चेंज होने की वजह से था। उसके बाद जो है that is Philip Lutley Sclater. Philip Lutley Sclater ने क्या किया था 1858 में Zoogeographic regions divide करने की कोशिश की थी, ठीक है। उसने अर्थ को on the basis of birds distribution उसने रीजन्स बनाने की कोशिश की थी या रीजन्स बनाए थे, ठीक है। तो ये उसका काम था और उसने कौन से बर्ड चूज़ किए थे, पर्चिंग बर्ड्स को बेस बना के उसने रीजन्स को डिवाइड किया था। अच्छा जी, उसके बाद जो है Alfred Russel Wallace. Alfred Russel Wallace जिसको फादर ऑफ zoogeography भी कहा जाता है viewers, father of zoogeography इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि फादर ऑफ zoogeography कहा जाता है तो इसमें ज़ाहरी बात है बहुत ज़्यादा इसने ऐसा कोई काम किया है जिसकी वजह से इसको फादर कह दिया गया। तो इसका जो काम था मिलता जुलता तो फिलिप लुटले स्क्लैटर से था, बट क्या काम था उसने प्रॉपर जो था जियोग्राफिक डिस्ट्रीब्यूशन जो है एनिमल्स की वो मैमल्स को बेस बनाते हुए की, ठीक है। मैमल्स को बेस बनाते हुए उसने बाकायदा रीजन्स को डिवाइड किया और उन रीजन्स को प्रॉपर नेमिंग दी और फिर मैमल्स के बाद फर्दर एनिमल्स भी उन रीजन्स में ऐड होते गए जिनको हम ज़ूलॉजिकल रीजन्स या रीम्स के नाम से जानते हैं। तो that was all about the history of zoogeography. तो अब आ जाते हैं हम इसकी Branches के ऊपर। Branches को अगर आप देखें तो Branches जो zoogeography की हैं they are three branches जो zoogeography से रिलेटेड है और वो कौन सी थ्री Branches हैं? Applied zoogeography, causal zoogeography and descriptive zoogeography. Applied, causal and descriptive, in terms को समझ लेंगे तो आपको काफ़ी हद तक बातों के बारे में पता चल जाएगा। अप्लाइड zoogeography देखिए, अप्लाइड वर्ड ही अप्लाई से निकला है तो डेफिनेटली इसमें जो zoogeography या एनिमल की डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से जो डाटा है या उनको बाद में यूज़ किया जा रहा है किसी और जगह पे, किसी और जगह पे जब हम एनिमल डिस्ट्रीब्यूशन को या zoogeography की फील्ड को कहीं और अप्लाई करते हैं तो उसको हम नाम दे देते हैं अप्लाइड zoogeography. For for example जब हम मेडिसिन uh, की फील्ड में या मेडिकल की फील्ड में हमें किसी एनिमल की ज़रूरत पेश आती है, उसको यूज़ करना पड़ता है, तो जब आपको एक एनिमल की डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पता होगा कि वो एनिमल किस किस एरिया में अर्थ में मौजूद है तो डेफिनेटली आप फ़ॉरेन से वहाँ से वो इंपोर्ट या एक्सपोर्ट करवा लेते हैं। अच्छा जी, उसके बाद कॉजल zoogeography की अगर हम बात करें तो कॉजल zoogeography में फर्दर थ्री सब Branches हैं, that is ecological zoogeography, historical zoogeography and experimental zoogeography. Causal zoogeography में आप कॉजल को समझ लें, कॉजल वर्ड जो है व्यूअर्स वो कॉज से निकला है, तो कॉज जो है वो वजह को कहते हैं, रीजंस को कहते हैं। तो इसमें आप एनिमल की डिस्ट्रीब्यूशन की जब बात करते हैं तो वो प्रॉपर रीजनिंग के साथ करते हैं। जो भी बात आप कर रहे हैं आपने उसके रीजंस बताने हैं, ठीक है, तो उसको हम कॉजल zoogeography कह देते हैं। और फर्दर इसकी थ्री सब Branches हैं, उनको अभी हम फर्दर डिटेल में डिस्कस करते हैं।
और डिस्क्रिप्टिव zoogeography को देखें तो डिस्क्रिप्टिव zoogeography डिस्क्राइब से निकले तो डेफिनेटली आप इसमें जो है एनिमल के हैबिटेट को डिस्कस करते हैं। एनिमल के हैबिटेट को जब डिटेल्ड डिस्कशन उनकी करते हैं तो वो डिस्क्रिप्टिव zoogeography में आ जाती है। और डिस्क्रिप्टिव zoogeography की फर्दर कितनी सब Branches हैं? There are four sub branches of descriptive zoogeography that are biocoenotic zoogeography, chorology zoogeography, systematic zoogeography and faunistic zoogeography. आप देखिए, आपने नोट किया होगा अप्लाइड zoogeography की फर्दर कोई सब ब्रांच नहीं है, जबकि कॉजल एंड डिस्क्रिप्टिव की है। तो चलिए जी, अब हम आगे से इनकी सब Branches को डिस्कस कर लेते हैं। तो first of all descriptive zoogeography, तो एज you all know हमने डिस्कस कर लिया। Study of animals and their habitat is called descriptive zoogeography. तो इसकी जो फोर Branches हैं अब हम उनको डिस्कस करते हैं। The first one is biocoenotic zoogeography. Biocoenotic zoogeography जो है इसमें आप एनिमल्स की डिस्ट्रीब्यूशन को डिस्कस करते हैं with the dynamics of community. क्या मतलब है इसका कि जब आप एक एरिया डिफाइन कर लेते हैं, आप स्पेसिफाई कर लेते हैं, तो उसमें जब आप देखते हैं कि कौन सा एनिमल मूव करके आ रहा है या वहाँ से कहीं और जा रहा है, तो उनकी मूवमेंट के हवाले से बात करते हैं, उनकी माइग्रेशन को डिस्कस करते हैं, इमिग्रेशन एमिग्रेशन को डिस्कस करते हैं, तो उसको हम नाम दे देते हैं बायोसेनोटिक zoogeography. उसके बाद chorology zoogeography. Chorology zoogeography में आप किसी भी एनिमल की जियोग्राफिक रेंज के बारे में डिस्कस करते हैं कि फॉर एग्जांपल आपको एक एनिमल जो है वो किसी स्पेसिफिक एरिया में ही मिल रहा है, तो आप कहते हैं कि that specific area is a geographic range of that animal. तो इस तरीके की स्टडी को हम कोरोलॉजी zoogeography का नाम देते हैं। उसके बाद फॉनिस्टिक zoogeography आ जाता है। फॉनिस्टिक zoogeography में आप जो है न्यू स्पीशीज़ की डिस्कवरी करते हैं और फिर उनकी डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं। फॉर एग्जांपल आप विज़िट करते हैं एक एरिया का, ठीक है, तो आप डाटा नोट कर रहे होते हैं, तो फर्स्ट विज़िट में आप जितने भी एनिमल्स का डाटा नोट करते हैं, तो नेक्स्ट फिर आप जब भी विज़िट करते हैं आपको कोई न्यू स्पीशी वहाँ पे नज़र आती है जो आपको पहले विज़िट में नहीं दिखती, तो डेफिनेटली वो जो होगी वो न्यू स्पीशी होगी, ठीक है, तो आप उसका डाटा भी फिर फर्दर नोट कर लेते हैं और फिर उसकी प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन साथ साथ डिस्कस करते जाते हैं। तो इस तरीके की स्टडी को हम फॉनिस्टिक zoogeography का नाम देते हैं। उसके बाद सिस्टमेटिक zoogeography. सिस्टमेटिक zoogeography जो है इसमें जो है डिस्ट्रीब्यूशन जब आप कर लेते हैं तो डिस्ट्रीब्यूशन के बाद जो है एनिमल्स की क्लासिफिकेशन भी करने की ज़रूरत पेश आती है। तो जब डिस्ट्रीब्यूशन को क्लासिफिकेशन के साथ आप स्टडी करते हैं, ठीक है, तो उसको हम zoogeography का नाम देते हैं।
और इसमें बहुत बड़े ग्रुप की आप कह लें एट अ टाइम जो है वो डिस्कशन हो रही होती है और उनकी क्लासिफिकेशन या टेक्सोनॉमी को डिस्कस किया जा रहा होता है। और इसमें जो फर्स्ट टाइम सिस्टमेटिक zoogeography में जिन एनिमल्स पे काम हुआ था तो वो किन पे हुआ था? बर्ड्स एंड टर्माइट्स के ऊपर। तो ये तो हो गई डिस्क्रिप्टिव zoogeography से रिलेटेड और उनकी सब Branches से रिलेटेड इंफॉर्मेशन। अब हम बात करते हैं कॉजल zoogeography के बारे में। तो कॉजल zoogeography को अगर आप देखें तो कॉजल को हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है कि कॉजल में हम क्या करते हैं, कॉजेज़ को डिस्कस करते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि the study of causes that has bring the animals distribution actually found in present days, कि एनिमल जो प्रेजेंट डे में मौजूद हैं वो क्यों मौजूद हैं, किस वजह से मौजूद हैं, आ, किस चीज़ ने उनको स्टे करने पे या इस फॉर्म में मौजूद होने पे मजबूर किया, ठीक है। तो जब आप इस तरीके से स्टडी करते हैं तो वो कॉजल zoogeography में आ जाती हैं बातें। तो अब आ जाते हैं इनकी सब Branches के ऊपर। कॉजल zoogeography की जो फर्स्ट ब्रांच है that is the ecological zoogeography. अच्छा व्यूअर्स, आपने इकोलॉजिकल zoogeography में जो एक टर्म है वो याद रखनी है, that is ecological valencies. Ecological valencies जो हैं, आप कह सकते हैं कि ecological valencies are biotic and abiotic factor. तो डेफिनेटली चाहे वो ह्यूमन बीइंग है चाहे वो कोई एनिमल है, तो जब भी उसने किसी भी जगह पे सर्वाइव करना होता है तो वहाँ पे देखता है कि whether their ecological valencies are fulfilled और नॉट। अगर तो उनकी इकोलॉजिकल वैलेंसीज फुलफिल्ड हैं वहाँ पे उस एरिया में, ठीक है, तो डेफिनेटली उसके सर्वाइवल चांसेस ज़्यादा हैं, तो वो वहाँ पे स्टे करेंगे, ठीक है। अगर नहीं तो डेफिनेटली वो कहीं और मूव करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अगर वहाँ पे भी कोई और कोई ऐसा एरिया नहीं है जहाँ पे उनकी इकोलॉजिकल वैलेंसीज फुलफिल हो रही हैं तो डेफिनेटली ये उनके लिए नुकसान की बात है। तो इस तरीके की जब आप स्टडी करते हैं या इस तरीके से जब आप डिस्कस करते हैं चीज़ों को तो वो इकोलॉजिकल zoogeography में आती है। तो इकोलॉजिकल वैलेंसी की टर्म आपने इसी में डिस्कस कर लेनी है अगर कभी कोई पूछता है तो। तो इसमें देखिए यहाँ पे जो लिखा है study of biotic and abiotic interaction that affect the animal distribution. तो डेफिनेटली क्लाइमेट जो है वो हम आ, हमारा बायोटिक एंड एबायोटिक फैक्टर से मिलके बना होता है, तो डेफिनेटली उनकी इंटरेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं एनिमल्स पे इफेक्ट करती है। तो अगर तो वो पॉजिटिव वे में इफेक्ट करी है तो डेफिनेटली सर्वाइवल चांसेस ज़्यादा होते हैं, अगर तो वो नेगेटिव वे में जा रहे हैं तो डेफिनेटली सर्वाइवल मुश्किल हो जाता है एनिमल्स के लिए। अच्छा जी, उसके बाद historical zoogeography. Historical zoogeography में देखें, हिस्टोरिकल जो वर्ड है वो निकला ही हिस्ट्री से है, तो इसमें आप हिस्ट्री को डिस्कस करने की कोशिश करते हैं और हिस्ट्री में आप किन चीज़ों को फोकस करते हैं, लेकिन एट अ टाइम इसमें आप एक ही एनिमल को अच्छे से डिस्कस कर पाते हैं। तो हिस्टोरिकल zoogeography में आप एक स्पेसिफिक एनिमल चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, और उस पर बात कर सकते हैं। अब उस एनिमल की आप हिस्ट्री डिस्कस करना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली आप उसके ओरिजिन से स्टार्ट करेंगे कि ये एनिमल कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है, या अगर उसमें कुछ चेंजेस आए हैं और वो डिस्पर्स हो गया है तो उनमें क्या चेंजेस आए कि उसने उसको डिस्पर्स होने पे मजबूर किया। अगर तो वो एनिमल आपको नहीं मिल रहा कहीं पे, ठीक है, वो एक्सटिंक्ट हो गया है तो उसकी एक्सटिंक्शंस की रीज़न जो है वो आप बात करते हैं उसके ऊपर, ठीक है, वो प्रॉपर रीजनिंग देते हैं कि why that animal is extinct now. तो इस तरीके की स्टडी को हम हिस्टोरिकल zoogeography का नाम देते हैं। उसके बाद आ जाते हैं हम एक्सपेरिमेंटल zoogeography के ऊपर। तो एक्सपेरिमेंटल zoogeography जो है इसमें आप जित-, जो भी प्रोसेसेस या जो भी प्रोसीजर्स यूज़ करते हैं व्यूअर्स किसी भी एनिमल की डिस्ट्रीब्यूशन को स्टडी करने के लिए, whether, uh, you are studying their origin, their extinction, their dispersal, तो डेफिनेटली आप कुछ प्रोसेसेस, कुछ मेथड्स यूज़ करते हैं। तो उन मेथड्स को जब आप फर्दर डिस्कस कर रहे होते हैं तो उसको हम नाम दे देते हैं एक्सपेरिमेंटल zoogeography. जी, अब next one, the last one is the applied zoogeography. Applied zoogeography जो है इसमें हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि इसमें जो है एनिमल की डिस्ट्रीब्यूशन काम में आती है किसी और फील्ड में, और मोस्ट प्रोबेबली वो अगर कहीं पे यूज़ होती है तो वो मेडिकल फील्ड में यूज़ होते हैं जो एनिमल्स, ठीक है, उनको डिस्कस किया जाता है इसमें या इधर अप्लाई किया जाता है एनिमल की डिस्ट्रीब्यूशन को। तो that was all about today's lecture. I hope so आपको समझ आई होगी। तो thank you so much viewers. अगर आपको समझ आई है तो please like and subscribe my channel. Thank you so much.